हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टो मेकनिकल फोरम, इस वीडियो में हम लोग SSC JEE का जो एक्जाम हुआ है 29th January को, उसके दोनों शिफ्ट में जो questions आये थे, उसके हम लोग analysis करेंगे, लेकिन analysis पर जाने से पहले मैं कुछ आप लोगों से के साथ share करना चाहता हूँ, कि जो हम लो में तो आप लोग को cut off के बारे में हम लोग predict करेंगे कि क्या possible cut off हो सकता है SSC JEE के लिए, और जो उसके बाद जो वीडियो आएंगे, उसमें आप लोग के लिए कुछ news रहेगी, कुछ important news रहेगी, SSC JEE main से related, और DMRC JEE का जो भी recruitment आया है हाली में, उससे related कुछ news है आप नहीं हुआ था, उससे पहले ही कई channels ने cut off निकाल दिया है, और कई website भी ऐसी है, जो cut off बता रहे हैं, predict कर रहे हैं, लेकिन I think जो exam है, वो last में थोड़ा tough हो गया है, last के कुछ batches जो है, वो tough थे, तो ये उतना easy नहीं था, हो सकता है, cut off थोड़ा कम हो जाए, क्योंकि last के set tough तो इसके लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग आपका feedback लेंगे, आपका response लेंगे, और उसके basis पे cut off को predict करेंगे, ठीक है, तो आप लोग कैसे अपना feedback देंगे, हम लोग का community tab है, उसमें हम लोग एक question पोस्ट करेंगे, जिसके 4 option होंगे, तो आप लोगों को क्या लगता करी होगी, exam देने के बाद कुछ सही हुए होगे, question कुछ गलत, तो आप लोग के कितने marks आ सकते हैं, माली जा अपने 160 question attempt किया है, तो आप 130 आ रहे हैं, 140 आ रहे हैं, तो वो आपको select करना है, तो उसके basis पे जो हम लोग को feedback मिल जाएगा, उसके basis पे हम लोग cut off को predict करेंगे, और I think वो थोड़ा जादे ही believable रहेगा, वो जादे विश्व सनी कट off रहेगा, और others channel, others website के comparison में, ठीक है, तो question आपको मिल जाएगा, जल्दी, और तो चलिए आगे analysis को start करते हैं, general awareness section में जो आद questions पूछे का है, वो है Miss World 2017, कहां पर हुआ था, इसका जो fine finale था, वो कहां प टीकर ओफ लोग सभा है, जो ये बताता है कि ये बिल जो है, वो money bill है की नहीं है, ठीक है, जोग फॉल और गेरोसपपा फॉल को और भी किस नाम से जाना जाता है, I think यही question था, तो महत्मा गांदी उसका answer होगा, महत्मा गांदी एक्टली हाइड्रो पाउर प्लांट है वह अपॉइंट अपॉइंट गवर्नर विद द एडवाइस आफ किसकी एडवाइस लेता है, प्रेसिडेंट जो राष्टपती है, राजिपाल को नियुक्त करते समय, ठीक है, तो युनियन, युनियन, काउंसिल आफ मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर, इन डारेक्ली हम लो और सोडियम इस्टेरेट, सोडियम इस्टेरेट भी इसको बोला जाता है, ठीक है, एक्जैट कुश्चन नहीं पता है, इसलिए मैंने आफ फॉर्मला लग दिया कि आप लोगको एक आइडिया लगे इन फर्दर एक्जाम्स, नेक्स्ट कुश्चन, विच टीम हैस वन मेड जोशी होगा, मुरली मनुहर जोशी जी को मिला है, पंद भी बूशर, और भी कुछ आप्शन रहे होंगे, तो I think right option is the मुरली मनुहर जोशी, ठीक है, बेकिंग सोडा को क्या बोलते हैं, तो बेकिंग सोडा को बोला जाता है, sodium bicarbonate, NaHCO3, ओके, नेक्स्ट, इंडिया ज ब बना रहा है, इंडिया ब्रिज बना रहा है, ठीक है, founder of आत्मी सभा, next question, राजा राम मोहन रहा है, कौन है founder of आत्मी सभा, तो जो right answer है, वो है राजा राम मोहन रहा है, ठीक है, next one, बिमस्टेक की मीटिंग, इस बर कहां होई थी, अगस्त में, अगस्त 2017 में, तो वो हुई इंडिया ने किसको बीट किया, तो इंडिया ने ने नेपाल को बीट किया था, ठीक है, final में, next one, film festival of इंडिया से related कोई question था, वो clear नहीं हो पाया है, which part gets affected by vitamin D, ये भी question clear नहीं कि vitamin D की deficiency, I think question यहीं रहा होगा, कि vitamin D की deficiency से कौन सा body part जो है, वो effect होता है, ठीक है, question clear नहीं था, इसलिए मैंने इसका answer भी नहीं लिखा, which state has highest राजसभा, MP, तो उसका right answer होगा, UP, UP उत्तरपदेश के सबसे ज़्यादे हैं, और क्या number है उसका है, वो है 31, okay, next one, the basic idea of logpal is borrowed from, logpal का जो basic idea है, वो किस country से लिया गया है, तो उसका जो right answer है, वो है Sweden, Sweden से लिया गया है, ये, logpal का idea, ठीक है, diopter is the unit of measurement of the, तो इसका right answer है, वो होगा, optical power of lens, okay, next one, एक question था, topic of Capricorn के उपर, I think, कि जो मकर रेखा है, वो किस country से होकर गुजरती है, किस country से पास होती है, तो options तो नहीं पता है, खेर मैं बताता हूँ, किस-किस country से पास होती है, कुछ important countries के नाम मैंने हलिग दिय से चाइल हो गया, अर्जेंटीना, पेराग्वे, ब्राजील, नामीबिया, बोत्सवाना, साउथ अफरिका, मोजांबिक, मेडागासकर, आस्ट्रेलिया, और ये कुछ important countries है, जिनके थू हो, जिनसे पास होती है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, यानिकि मकर रेखा, इसी तरह 23.4 डिग्री ऊपर क्या होती है, वो होती है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, यानिकि करक रेखा, ठीक है, करक रेखा, 23.4 डिग्री ऊपर होती है, और जो मकर रेखा होती है, 23.4 डिग्री नीचे होती है, साउथ में होती है, एक्क्वेटर से, ओके, तो ये कुछ questions थे, जीके से related, तो जीके का overall अगर review हम लोग करते हैं, तो वो moderate से tough हो गया आपका, ऐसा मुझे strengths का feedback आ रहा है, और reasoning तो moderate level की आ रही है, उतनी tough नहीं आ रही है इस बार, थोड़ी lengthy हो जा रही कभी कभी, लेकिन easy रहे है, फिर भी easy to moderate हम लोग एक बोल सकते हैं, ठीक है, और अग आपको बताये कि centrifugal pump और turbines related question आप लोग पढ़के जाएए, flywheel से related भी एक numerical आया था, poisons ratio आपको मैंने बताया था, उससे related भी question आया, double slider cranks related question, और material science के भी 2-3 question आ रहे हैं इस set में, ठीक है, तो overall review तो मेरा फिर से वही था, इस बार भी, कि देखिए मैंने आप लोग को बताया था और personal मुझे message भी कई लोग के आए कि जो fluid mechanics से questions आ रहे हैं, 25-30 है, IC engine से dual cycle पर भी question आये थे, tom से numerical आ रहे हैं, तो अगर आप लोगोंने analysis देखी होगी तो I hope आप लोग का exam अच्छा गया होगा, और आप लोग एक बार जरूर अपने जो options हैं, अपना जो feedback है वो आप लो टैब में जा करके और उनके basis पे हम लोग cutoff को predict करेंगे, ठीक है, and thank you guys, thank you for watching this video,